हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 26 जनवरी 2024 और the hindu news analysis में आपका स्वागत है। आज की जितनी भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ होंगी जो UPSC के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट होगी उनके बारे में बात करेंगे। इस वीडियो के दौरान आपको कुछ क्वेश्चंस मिलेंगे जिसके आंसर आपको करने हैं और इस वीडियो के एंड में हम लोग UPSC प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सोल्व करेंगे। स्टार्ट करते हैं फर्स्ट पेज के साथ। सबसे पहले एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट को लेकर काफ़ी कंट्रोवर्सी रहती है और एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट जो एजेंसी है जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर काम करती है, इसके ऊपर एलिगेशन लगती है कि ये गवर्नमेंट के इशारों पर काम करती है या नॉन, जैसे अगर आप सेंटर में अभी देखें बीजेपी की सरकार है तो नॉन बीजेपी स्टेट में काफ़ी एक्टिव है। तो इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट ने एक इंटरेस्टिंग चीज़ बताई है। पहली बात तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि हमें एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट और स्टेट्स के बीच में जो टसल है, ये तमिलनाडु को लेकर स्पेशली बात की गई है, इसको लेकर एक मेथड बनाना पड़ेगा और ये इंश्योर करना पड़ेगा कि एक पैन इंडिया मैकेनिज्म होना चाहिए। हमें ये भी पता करना पड़ेगा कि क्या ये एजेंसी पॉलिटिकल वेंडेटा के लिए काम कर रही है और क्या तमिलनाडु सरकार एजेंसी को सपोर्ट नहीं कर रही है जेन्युइन केसेस के अंदर भी। तो इन सब के बारे में यहाँ पर एक मैकेनिज्म को लेकर डिस्कस किया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने थर्सडे को कहा कि हमें एक पैन इंडिया मैकेनिज्म की रिक्वायरमेंट है ये चेक करने के लिए कि क्या ये एजेंसी पॉलिटिकल वेंडेटा या आप इसको राजनीतिक शत्रुता कह सकते हैं उस तरीके से काम कर रही है, खासकर नॉन बीजेपी रूल स्टेट के अंदर जहां पर आ, ये कुछ लोगों को अरेस्ट कर रही है। अब इसमें दो पक्ष हैं, दोनों पक्ष जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसमें अगर हम बात करें तो एजेंसी क्या बोल रही है, एजेंसी ने एक पिटीशन फाइल करी कि भाई हम इंक्वायरी करते हैं तो तमिलनाडु सरकार है ना हमें बेसिक इन्वेस्टिगेशन की रिपोर्ट्स ही शेयर नहीं कर रही है, एफआईआर जो है वो शेयर नहीं की जा रही है, और जो मिनिस्टर्स के अगेंस्ट कंप्लेंट है, ऑफिशियल के अगेंस्ट कंप्लेंट है, किस केस में जो करप्शन है, इलीगल सैंड माइनिंग है या एसेट का डिसप्रोपोर्शनेट वैल्यू उनके पास है, या किसी भी तरीके से अगर इलीगली उन्होंने पैसा जनरेट किया है, तब एक तरीके से आप आ, ये हमें इंफॉर्मेशन नहीं शेयर नहीं कर रहे हैं। दूसरा यहाँ पर ये बताया गया, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ये कह रहा है कि इन केसेस को, जैसे अंकित तिवारी को अरेस्ट किया गया तमिलनाडु डायरेक्टरेट ने, उन्होंने कहा कि भाई इसने 20 लाख रुपए की रिश्वत ली है बेसिकली। देखो तमिलनाडु सरकार और एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट में बिल्कुल टसल है, एक दूसरे के ऑफिसर्स को अरेस्ट करने की होड़ मची हुई है। अब इसमें जैसे कपिल सिब्बल और तमिलनाडु एडिशनल एडवोकेट जनरल है, वो ये बोल रहे हैं कि enforcement directorate non BJP rule state में टारगेट कर रही है और ये देश के फेडरल स्ट्रक्चर और कंट्री को कहीं ना कहीं चैलेंज कर रही है।
सुप्रीम कोर्ट क्या बोल रहा है, उन्होंने कहा कि हम लोग एक फेयर एंड ट्रांसपेरेंट मैकेनिज्म को फॉलो कर रहे हैं या उसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं, जिसके रेमिफिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है सेंटर और स्टेट में, ताकि जो गिल्टी है उसको पनिशमेंट मिलनी चाहिए, ये इंश्योर किया जाए। और अगर ईडी और आ, सरकार के बीच में टसल रहेगा तो फिर एक तरीके से कह सकते हैं कि जो आ, देश बनाने का इंटेंशन होता है ना, या क्वासी फेडरल हमारा जो स्ट्रक्चर है वो कहीं ना कहीं चैलेंज होता है। इसके अलावा एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट हो, सीबीआई हो, जो इन्वेस्टिगेशन करती है पैन इंडिया लेवल पर, तो उस कॉन्टेक्स्ट में स्टेट डिनाई नहीं कर सकता इन्फॉर्मेशन शेयर करने से कि अगर एलिगेशन है, केसेस रजिस्टर हो रहे हैं, तब अरेस्ट किया जा सकता है या उसका प्रोसीजर जो है फॉलो किया जा सकता है। जैसे एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने कहा कि जो एलिगेशन इन्होंने लगाया कि हम लोग पॉलिटिकल वेंडेटा पर काम कर रहे हैं, अगर आपको लगता है कि हम पॉलिटिकल वेंडेटा पर काम कर रहे हैं तो उसके लिए कोर्ट्स है, कोर्ट्स में चैलेंज करिए और इंटर कोर्ट्स इसमें इंटरवेन कर सकता है इस तरह के केसेस में। तो यहाँ पर तमिलनाडु और एक तरीके से कह सकते हैं कि ईडी के बीच में काफ़ी डिबेट चल रही, टसल है, और उस कॉन्टेक्स्ट में सुप्रीम कोर्ट का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। अगर आप एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट को देखेंगे ना, तीन इंपॉर्टेंट लॉ है जिसके थ्रू ये पावर जनरेट करता है। Prevention of money laundering act है, इकोनॉमिक फगेटिव ऑफेंडर यानी जो आर्थिक रूप से क्राइम करते हैं, आ, बैंक से लोन लिया बहुत सारा और फिर वो भाग गए, नीरव मोदी जैसे व्यक्ति हो सकते हैं, या आ, और भी बहुत सारे हैं जो इसमें इन्वॉल्व हैं, फगेटिव ऑफेंडर जिसको बोला जा सकता है, इस विजय माल्या हो गया। इसके अलावा एक और आता है, वो आता है, एक हो गया prevention of money laundering act, economic fugitive offender act, और एक तीसरा जो आएगा वो होता है फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट। पहले इसको फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट बोला जाता था, बाद में इसको चेंज किया गया। हालांकि इसमें बताया जाता है कि जो मनी लॉन्ड्रिंग वाला ना बहुत हरास है स्टेट के लिए, इसलिए वो इन्फॉर्मेशन जो है वो शेयर नहीं करे। कोर्ट ने नोटिस रिलीज़ किया तमिलनाडु को कि भाई आप बताइए ये अगर इन्फॉर्मेशन शेयर नहीं की जा रही तो उसके पीछे वजह क्या है, क्या रीजंस आप देते हैं, उसके बारे में इनसे पूछा गया है। इसके बाद जम्मू एंड कश्मीर में आ, क्या कोई फॉरेन टाइज है, टेरर लिंक्स है, इस तरह का एक सेंसस बेसिकली किया जा रहा है जम्मू एंड कश्मीर के एरियाज़ में, आ, और इसमें उनके आ, नाम, फ़ोन नंबर, रेजिडेंट्स के, इसके अलावा फैमिली मेम्बर्स का क्या कोई टेरर से लिंक रहा है, कोई फॉरेन कंट्री में विजिट करी है, उनके प्रॉपर्टी की लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड रिलेटेड इंफॉर्मेशन कलेक्ट की जा रही है, क्या सीसीटीवी कैमरा इंस्टॉल्ड है, क्या कभी एनकाउंटर हुआ है, आ, या उनके घर के आसपास कोई इस तरह के इंसिडेंट हुआ है। वन पेज का एक अनसाइंड डॉक्यूमेंट उनको दिया जाता है जो उनको फिल करके नियरेस्ट पुलिस स्टेशन में आ, भरना पड़ता है। ये सारी चीज़ें क्यों की जा रही है? बेसिकली गवर्नमेंट सोर्सेज ये बोल रहे हैं कि यहाँ पर ये डिटेल इसलिए शेयर की जाती है ताकि मिनिमम मिनिमाइज़ किया जा सके डैमेज को जो प्रॉपर्टी का हो और लोकल्स को अगर एनकाउंटर जैसी सिचुएशंस आती है ना तो उसमें आ, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए बेसिक डिटेल होना ज़रूरी है और एंड और इसके अलावा लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए भी काफ़ी ज़्यादा रेलेवेंट है। इससे पहले यहाँ पर ये बताया गया कि हम हम ये चीज़ें इसलिए कर रहे हैं कि ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर को एक इंसिडेंट हुआ था पुंछ राजौरी एरिया के अंदर, जहाँ पर अनआइडेंटिफाइड टेररिस्ट ने हमारे सोल्जर्स पर अटैक किया और उसमें से लगभग चार सोल्जर हमारे शहीद हो गए। हालांकि जब ये वर्ड लिखता ना द हिंदू, जो प्योरली कम्युनिस्ट newspaper है, यहाँ पर ये वर्ड मुझे थोड़ा सरप्राइज़ करते हैं कि आप इस तरह के वर्ड्स जब यूज़ करते हैं कि हमारे सोल्जर्स मारे गए, तो इस तरह के कि I think it's completely disrespectful, ये नहीं होना चाहिए। ये द हिंदू को पहले भी बोला गया था कई बार कि इस तरह के वर्ड्स यूज़ नहीं करने चाहिए। इसके बाद अगर हम बात करें आ, और कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो हमारे एग्जाम परस्पेक्टिव से होंगी उसके बारे में हम बात करेंगे, उसके उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन को आइडेंटिफाई करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले पेज नंबर फोर पर भारत की प्रेसिडेंट हर साल है ना रिपब्लिक डे से पहले, रिपब्लिक डे ईयू जिसको बोलते हैं, पूर्व संध्या को देश को संबोधित करती है और इनडायरेक्टली एक इसके अंदर गवर्नमेंट का एजेंडाज ही होता है कि अगले एक साल में सरकार की प्लानिंग्स और एक तरीके से प्रोसीजर क्या रहने वाला है, तो इसके बारे में बताया गया। तो उन्होंने जो मेन मेन पाँच छः बात बोली है ना उनके बारे में डायरेक्ट बात करेंगे। सबसे पहले तो अभी हमने पढ़ा कि अयोध्या के अंदर राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा हुई, तो उस सिनेरियो में उन्होंने कहा कि एक तो देश का है ना बहुत ज़्यादा ट्रस्ट है जुडिशियल प्रोसेस में, और सुप्रीम कोर्ट ने हिस्टोरिकल वर्डिक्ट जो है वो इस केस के अंदर सुनवाई थी। इसके अलावा ये जो कंस्ट्रक्शन है ये बेसिकली हमारी कल्चरल एक्सप्रेशन को भी रिप्रेजेंट करता है। दो हज़ार सैंतालीस तक हमने टारगेट किया अपने देश को डेवलप्ड नेशन बनाएंगे और बहुत सारी वेलफेयर स्कीम्स के बारे में भी उन्होंने डिस्कस किया। जहां तक सोशल जस्टिस के बारे में बात है, उन्होंने अभी आ, हमने पढ़ा कि कर्पूरी सिंह ठाकुर को जो भारत रत्न अवार्ड दिया गया, उन्होंने कहा कि सोशल जस्टिस के लिए उन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया। जी ट्वेंटी समिट देश के अंदर हुई जिसने भारत की एक एमरजेंस है एज ए ग्लोबल साउथ वो कहीं ना कहीं इंक्रीज करी है। ये वर्ड जब भी यूज़ होता है ना ग्लोबल साउथ, इसका सिंपल मतलब होता है कि जो डेवलपिंग नेशंस का जो ग्रुप होता है, जैसे जो प्रॉपर डेवलप नहीं है उन स्टेट को कहीं ना कहीं इंडिया लीड करने की कैटेगरी में आज के टाइम पे पहुंच चुका है। इसके अलावा हमारे स्ट्रेटजिक और डिप्लोमेटिक मैटर्स में पार्टिसिपेशंस हो, ये आ, हमें और वैल्यूएबल कंट्री के रूप में बनाता है। दुनिया भर में वॉयलेंस एक तरीके से इंक्रीज़ हुई है और हमें आ, हमारे जो फॉर्मर, अब अगर आप हिस्ट्री को ऑब्जर्व करेंगे जिसमें वर्धमान महावीर है, सम्राट अशोक है, महात्मा गांधी, इनकी पॉलिसीज़ जो है वो आज के टाइम भी प्रॉपरली इम्प्लीमेंट हो सकती है। इसके अलावा सीरीज ऑफ ह्यूमैनिटेरियन ट्रेजिडीज हम uh, देख रहे हैं, ह्यूमन सफरिंग देख रहे हैं, ये सारी चीज़ें हैं। इसके अलावा हमें आ, हमारी ड्यूटी जो है वो एक इसेंशियल की तरह इंडिकेट करनी होगी। फॉर एग्जांपल जब हम देश में अपने आज़ादी के हंड्रेड ईयर कंप्लीट करें तब इंश्योर करें कि हम लोग जो है वो डेवलप्ड नेशन बने। और इसके अलावा रिसेंटली पास किया गया वुमेन रिजर्वेशन बिल के बारे में डिस्कस किया गया कि भारत सरकार के द्वारा या सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा जो लेजिस्लेटिव असेंबलीज और लोकसभा के अंदर जो है 33% रिजर्वेशन दिया गया महिलाओं को, उसके बारे में मेंशन किया गया। आ, हमारी एजुकेशन पॉलिसी के बारे में डिस्कस किया गया, हमारे स्पोर्ट्स पर्सनस में वुमेन की पार्टिसिपेशन या परफॉर्मेंस को भी डिस्कस किया गया। तो यहाँ पर अनप्रेसिडेंट जो टेक्नोलॉजिकल चेंजेस हो रहे हैं उन सब के बारे में यहाँ पर इन्होंने डिस्कस किया। इसके बाद यहाँ पर एक और इंटरेस्टिंग न्यूज न्यूज़ आती है। अभी रिसेंट में क्या हो रहा है कि पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन का एक प्रोसेस चल रहा है और प्राइम मिनिस्टर बनना है, इलेक्शन का प्रोसेस थोड़ा उनका अलग ही होता है। इलेक्शन के इस प्रोसेस में है ना, उन्होंने एक एलिगेशन लगाया कि भाई हमारे यहाँ कुछ लोगों की हत्याएं की जा रही है और इसमें भारत का हाथ है। और ये जो एलिगेशन इन्होंने लगाया कि इंडियन एजेंट इन्वॉल्व है आ, पाकिस्तानी सिटीजन्स की किलिंग में, ये पाकिस्तानी सिटीजन्स वर्ड यूज़ किया गया प्रॉपरली, तो सरकार ने कहा कि ये फॉल्स और मेलिशियस और एंटी इंडिया प्रोपेगेंडा है। एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री की तरफ से कहा गया कि भाई एलिगेशन के बारे में तो हमारा कोई स्टेटमेंट है ही नहीं। पहले भी बताया था कि जो एक्स्ट्रा टेरिटोरियल और एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग है, ये बिलीव किया जा रहा है कि लश्कर तैयबा जैसे मोहम्मद इन लोगों के नागरिकों की हत्या, इनके जो नागरिकों नहीं, इनके जो ग्रुप के मेंबर हैं उनकी हत्या की जा रही है। ये ऑर्गेनाइजेशन कब से इनके फ्रंट लीडर बन गए ये समझ से परे है कि लश्कर तैयबा और जैसे मोहम्मद जैसे ऑर्गेनाइजेशन को ये बोल रहे हैं हमारे नागरिकों को माना जा रहा, मारा जा रहा है। इसका सिंपली ये मतलब है कि टेरर प्रेजेंस आज भी पाकिस्तान में ओपनली अवेलेबल है। इसके बाद आ, पहले ही बताया गया था कि पाकिस्तान टेररिज्म का एक एपिक सेंटर है और organise crime, illegal transnational activity, ये पाकिस्तान पब्लिकली पूरी दुनिया इसके बारे में जानती है, तो उसके बारे में बताया गया। और दूसरे को ब्लेम करने से जस्टिफिकेशन नहीं होता। पहले भी पाकिस्तान को वार्न किया गया था कि जिस जो टेररिज्म को आप प्रमोट कर रहे हो ना, एक दिन ये यही टेररिज्म आपको खा जाएगा। देखो भारत का पिछले कुछ दिनों में अगर हम बात करें, कनाडा यूनाइटेड स्टेट के साथ हमारा टसल रहा है। कनाडा ने एलिगेशन लगाए हरदीप सिंह निज्जर के असाइनेशन के पीछे इंडियन एजेंट्स का हाथ था। हालांकि उसमें भारत ने सॉलिड इनको क्रिटिसिज्म किया कि भाई बिना प्रूफ के आप बोल कैसे सकते हैं। फिर आते हैं यूनाइटेड स्टेट वाले, उन्होंने कहा कि भाई एक और व्यक्ति है गुरपतवा गुरपतवंत सिंह पानू करके इनके असाइनेशन की कोशिश करेगी, इसमें भारत के लोगों का हाथ है। उस केस में ना भारत ने सीरियसली लिया कि ये एलिगेशन हो सकता है इंपॉर्टेंट, लेकिन भारत ने कभी भी ये नहीं कहा कि हम हमारा इन्वॉल्वमेंट है या इस तरह की कॉन्ट्रैक्ट किलिंग जो है भारत सरकार की कभी पॉलिसी रही है। तो ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो हमें बेसिकली पता होना चाहिए कि कनाडा, पाकिस्तान और यूएसए इन दोनों में, इन तीनों में एक तरीके से क्या डिफ्रेंशिएट जो है वो किया गया है। इसके बाद अगर हम बात करें नेक्स्ट पेज पे आ, फ्रांस के प्रेसिडेंट जो है वो इंडिया में है और सबसे पहले वो जयपुर गए। जयपुर में कई सारे हिस्टोरिकल प्लेसेस है, जैसे आमेर फोर्ट है, आ, जयपुर खुद एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सिटी है, राइट। तो इनके अंदर उन्होंने विजिट किया और इम्पोर्टेंट होगा ये जो भी एग्रीमेंट्स होने वाले हैं इस टाइम पे उसके बारे में पढ़ना। तो जैसे ही कोई एग्रीमेंट होता तो हम डेफिनेटली पढ़ेंगे। एक बेसिक न्यूज़ आई कि हायर एजुकेशन में एनरोलमेंट का जो नंबर है 2021 में, 21-22 में वो 19 लाख तक जो है वो बढ़ा है, इंक्रीज हुआ, 19 लाख से ज़्यादा इंक्रीज हुआ है टोटल। और पहले ये four point four, four point one, four crore था, अब ये 4.13 करोड़ के आसपास है। लगभग 19 लाख लोगों का जो रजिस्ट्रेशन है वो बढ़ा है। इसके बाद साइंस की एक न्यूज़ है और ये न्यूज़ क्या है कि इम्पैक्ट ऑफ कोल्ड वेव्स क्या होता है। आज के टाइम पे हम लोग ये पढ़ रहे हैं कि न केवल इंडिया में नॉर्थर्न पार्ट में ज़बरदस्त ठंड पड़ रही है, यूनाइटेड स्टेट के अंदर भी एक तरीके से फ्रीजिंग टेम्परेचर क्रिएट हुआ है, फ्रीजिंग वेदर है। तो ये कोल्ड वेव का ना इम्पैक्ट क्या होता है, साइंटिफिकली इसको एनालिसिस किया गया है। यहाँ पर एक फोटोग्राफ आप देखेंगे, आ, एक वुमेन जो है वो उसको ठंड लग रही है तो वो ब्लैंकेट उसने कैरी किया है। लेकिन आ, अगर आप फेस को थोड़ा ऑब्जर्व करें, ये आ, केवल एक तरीके से कह सकते हैं कि ठंड नहीं है, ये आ, Hindi में एक वर्ड यूज़ होता है हार्ट जमा देने वाली सर्दी करके, इस तरीके से कोल्ड वेव के मिजरेबल इम्पैक्ट हो सकते हैं और इसके कॉन्सिक्वेंसी जो है वो और सीरियस हो सकते हैं, इसके बारे में बात की गई। सबसे पहले बात किया गया कि विंटर जो है वो वेरियस रीजन्स के अंदर हम देख रहे हैं और ये कहीं ना कहीं इसके, इसके इम्पैक्ट जो है वो आ, हमें ऑब्जर्व करने हैं। जैसे अगर आप बात करेंगे ये वही चीज़ें हैं, बोन चिलिंग टेम्परेचर है आज के टाइम पे, फिजिकल स्ट्रेंथ से लेकर ये मेंटल रेजिलेंस को भी कहीं ना कहीं चैलेंज कर सकता है। टेम्परेचर रिकॉर्ड लो पर है, जिससे फिजिकल हेल्थ चैलेंजेस तो डेफिनेटली हुआ है। एक कंडीशन आ जाती है हाइपोथर्मिया, जहां पर बॉडी जो है तेज़ी से हीट लॉस करना शुरू कर जाती है, फिर शिवरिंग, कन्फ्यूजन और फिर इसका सबसे ख़राब हो सकता है लाइफ थ्रेटनिंग कॉन्सिक्वेंसेज अगर आप रेस्पिरेटरी इश्यूज फेस कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल अस्थमा है, ब्रोंकाइट्स है, इस तरह के जो अगर डिजीज़ होंगे तो भाई और ज़्यादा चैलेंजिंग होंगे, क्योंकि आपको बेसिक सांस लेने में भी दिक्कतें होगी। हालांकि इसके बाद ये नहीं कि भाई जिसको कार्डियोवास्कुलर हेल्थ डिजीज़ है यानी दिल संबंधित बीमारियां हैं उनके लिए कोई शांति मिलेगी। इंटरनल टेम्परेचर को मेंटेन करना हार्ट उसी के लिए काम करता है और लेकिन इसकी वजह से ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है, हार्ट रेट चैलेंज चेंज हो सकती है और फिर कार्डियोवास्कुलर इश्यूज़ का फिर से खतरा रहेगा। कोल्ड वेव्स की वजह से फ्लू सीजन्स के अंदर रिस्क डेफिनेटली बना रहता है। इसके अलावा इसका इम्पैक्ट केवल फिजिकल होगा ऐसा भी नहीं है, साइकोलॉजिकल भी इम्पैक्ट होगा, जिसकी वजह से एक तो इंटरेक्शंस कम होता है, भाई ठंड में बातचीत करने से भी ठंड लग जाती है ऐसा बोला जाता है, है ना। तो इसके बाद विजिबिलिटी को लेकर इश्यूज हो सकता है और जब आप आ, लगातार कांटेक्ट नहीं करते तो एक तरीके से कंसर्न रेज होते हैं। फूड, वाटर और शेल्टर की एक तरीके से शॉर्टेज हो सकती है। आ, इसके अलावा जैसे खाना जब खाते हैं तो उसमें भी बहुत सोचना पड़ता है कि ये है हमारे लिए ठंड के हिसाब से सही है कि नहीं है। तो विंटर सीजन सीज़न जो है वो एनवायरमेंटल चैलेंजेस जो है उसकी वजह से और ज़्यादा स्ट्रेन क्रिएट कर रहा है, फिजिकल डिस्कम्फर्ट क्रिएट कर रहा है, मेंटल स्ट्रेन क्रिएट कर रहा है, प्रॉपर स्लीप नहीं आप नहीं ले पाएंगे, जिसकी वजह से जो कंफर्ट और सोशल इंटरेक्शन वाली एक्टिविटीज़ होती है जो ज़रूरी है, एंगेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, फिजिकल एक्सरसाइज बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि अपने आप बॉडी को एक तरीके से टेम्परेचर को मेंटेन किया जा सके। तो इन सब के लिए ज़रूरी कि जब हम ये चैलेंजिंग फेज़ देखते हैं या कोल्ड का जो सीज़न देखते हैं उस कॉन्टेक्स्ट में कैसे अपने आप को मेंटेन करें और इस सीज़न या जो सीरियस कॉन्सिक्वेंसेज हो सकते हैं उनसे अपने आप को सेव कर सकते हैं। इसके बाद जम्मू एंड कश्मीर में इस टाइम पे स्नोफॉल क्यों नहीं हो रहा है उसको लेकर ये डिस्कस किया गया है। जनवरी के अंदर है ना जम्मू एंड कश्मीर और हिमाचल प्रदेश में ज़बरदस्त स्नोफॉल होता है, लेकिन इस बार नहीं हो रहा है क्योंकि वहाँ पर ये एक्सट्रीम ड्राई सीजन देखने को मिल रहा है। यहाँ पर ये बताया गया कि थ्री मेजर रीजन इसके पीछे बताया गया लैक ऑफ स्नोफॉल का। पहला है वेस्टर्न डिस्टर्बेंस डिस्टर्बेंस करके पश्चिमी विक्षोभ जनरली हम बोलते हैं। पश्चिमी विक्षोभ में क्या होता है कि इस सीज़न के अंदर जनवरी फरवरी के आसपास बारिश होती है नॉर्थर्न नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में, जहाँ पर आप देखेंगे वीट का जो सीज़न होता है, गेहूं की जो फसल उगाई जाती है और वो बारिश बहुत यूज़फुल होती है, वो नहीं हो रही है। सेकंड यहाँ पर ये बताया गया कि अल नीनो कंडीशन जो है वो प्रेजेंस, अल नीनो कंडीशंस क्या होती है कि जब आ, अगर हम बात करें ओशियन का जो लेवल है या सी का जो टेम्प, वाटर टेम्परेचर उसको गर्म करती है, जिसकी वजह से मानसून नेगेटिवली इम्पैक्ट होती है और बारिश को रिड्यूस कर देती है। तीसरा ये बताया गया कि स्ट्रॉन्ग जेट स्ट्रीम की एब्सेंस है, भाई जेट स्ट्रीम नहीं चल रही है जिसकी वजह से प्रॉपरली स्नोफॉल नहीं हो रहा है। इसके अलावा यहाँ पर वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के बारे में बताया गया कि फरवरी और मार्च के अंदर ये अब ये शिफ्ट हो रहा है। पहले दिसंबर जनवरी में होना चाहिए था, बट ये शिफ्ट हो रहा है फरवरी और मार्च में, जिसका इम्पैक्ट क्या हो रहा है हम ये पढ़ रहे हैं कि उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और जम्मू एंड कश्मीर के कुछ रीजन में इस समय फ्लड की सिचुएशन क्रिएट हो जाती है। तो ये फ्लक्चुएशन जो हो रहा है वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के अंदर, ये डेफिनेटली एक सीरियस कंसर्न है। इसके अलावा आप लोगों के लिए पहला सवाल है, कई कई टाइम से आप वेट कर रहे होंगे, ये जो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस है ना, ये किस सी से बेसिकली वाटर कैरी करता है, मॉइस्चर को लेता है और भारत के अंदर बारिश करता है इस एरिया के अंदर। आपको उस एरिया, उस सी के बारे में बताना है कि किन सीज के थ्रू ये मॉइस्चर को कैरी करता है और इंडिया के अंदर बारिश करता है इस सीज़न के अंदर नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में। इसके बाद ये टॉपिक हमने पहले ही पढ़ा है कि लीगल डिस्प्यूट क्या रहा है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के माइनॉरिटी स्टेटस को लेकर। देखो, माइनॉरिटी वर्ड जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत ज़्यादा डिफाइन किया नहीं गया है कि माइनॉरिटी एग्जैक्टली है क्या, लैंग्वेज के बेस पे है, रिलीजन के बेस पर है, एक स्टेट के अंदर है या केवल नेशनल लेवल पर, ये डिबेट कंटिन्यू रहे हैं। आर्टिकल 31 ये बोल रहा है, आर्टिकल ट्वेंटी नाइन्टी, ट्वेंटी नाइन और 30 जो है वो इसी को लेकर डील करते हैं, कल्चरल हेरिटेज, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को लेकर। आर्टिकल 31 का पार्ट 1 ये बोल रहा है कि भाई हमें कॉन्स्टिट्यूशन पावर देता है कि हम रिलीजियस और लिंग्विस्टिक जो माइनॉरिटीज़ होते हैं वो फंडामेंटल राइट रखते हैं कि वो एजुकेशनल इंस्टीट्यूट को एस्टेब्लिश कर सकते हैं, उनको एडमिनिस्ट्रेट भी कर सकते हैं और अपनी चॉइस से वो उसको चला भी सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आता है कि 1877 में सर सैयद अहमद खान जो मुस्लिम रिफॉर्मर थे, उन्होंने Mohammedan Anglo Oriental College Aligarh में बनाया। फिर मुस्लिम यूनिवर्सिटी एक्ट आया 1920 में। इसके अलावा मुस्लिम यूनिवर्सिटी एसोसिएशन के साथ इनकॉर्पोरेट करते हुए यहाँ पर ये यूनिवर्सिटी सेटअप हुई। 1951 और 1965 में है ना अमेंडमेंट किए गए अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी एक्ट में, और इनको फिर चैलेंज किया गया 1967 में। सुप्रीम कोर्ट की एक हिस्टोरिकल जजमेंट है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के कॉन्टेक्स्ट में, जो है S Aziz Basha versus Union of India करके। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला था कि भाई अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी जो है वो माइनॉरिटी यूनिवर्सिटी नहीं है, ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी है। अगर आप उसका क्रक्स देखेंगे उस जजमेंट का, तो वो एक इम्पोर्टेंट जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट की अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के कॉन्टेक्स्ट में, राइट। इसके बाद वर्ल्ड अफेयर, दुनिया में क्या कुछ चल रहा है। दुनिया में तो भाई एक चीज़ बहुत ही इंटरेस्टिंग चल रही है, वो ये कि जो अंग्रेज़ों ने दुनिया भर से सामान लूट कर लेके गए थे वो वापस उनको करना पड़ रहा है। रिसेंट एग्जांपल है घना, घाना के बारे में। इन्होंने रॉयल ट्रेजरर जो से एक तरीके से जो घाना से लूट कर ले गए थे ना, ये सोने का आप देखेंगे आ, क्या है बेसिकली, ये घाना का कोई रॉयल कोर्ट से कोई चीज़ इन्होंने चुराई, अब ये वापस इनको करनी है, ये एग्रीमेंट इनका हुआ है।
घाना के बारे में देख लेते हैं भाई, सोना वापस आ रहा है। आई एम नॉट श्योर कि घाना क्या गोल्ड के लिए पॉपुलर है कि नहीं है, ये आ, सवाल एक पूछूंगा आपसे। उससे पहले ज्योग्राफी के लिए अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर टोगो है, बर्किनो फासो है, कोट दी आइवरी, आइवरी कोस्ट आपको नज़र आएगा, नीचे गल्फ ऑफ गिनी ये आपको नज़र आएगा। आ, घाना जब हम आ, अगर आप देखेंगे फुटबॉल और इस तरह की चीज़ों में ज़रूर पॉपुलर रहता है। आपको ना एक क्वेश्चन है, आ, क्योंकि आज के टाइम पे अफ्रीकन कॉन्टिनेंट्स के मिनरल्स को लेकर काफ़ी सवाल आ रहे हैं, तो आपको आइडेंटिफाई करना कि क्या, क्या घाना के अंदर कोई स्पेसिफिक मिनरल्स है जो काफ़ी पॉपुलर है घाना जिसके लिए, तो वो ज़रूर आप नीचे कमेंट करिएगा। इसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट आएगा यहाँ पर कुछ और बेसिक न्यूज़, जैसे आज के टाइम पे फ्रांस, जर्मनी इस तरह की कंट्रीज़ में काफ़ी प्रोटेस्ट कर रहे हैं फार्मर, और उस प्रोटेस्ट का बड़ा रीज़न है गवर्नमेंट पॉलिसीज़। जैसे अभी फ्रांस के अंदर फ्यूल टैक्स बढ़ा दिया गया है ना, जर्मनी के अंदर हमने देखा कि जो एग्रीकल्चर रिलेटेड सब्सिडी है वो इन्होंने रिड्यूस कर दी, तो उसका इम्पैक्ट ये हो रहा है कि वहाँ पर लोग काफ़ी प्रोटेस्ट कर रहे हैं, है ना। तो उसी कॉन्टेक्स्ट में आप देखेंगे पेरिस के आसपास के एरिया में आ, फार्मर जो है वो आ, एक तरीके से उनका प्रोटेस्ट करने का तरीका है वहाँ, क्योंकि फ्रांस के प्रेसिडेंट तो इंडिया में, वहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर उन्होंने इकोनॉमी, एनवायरनमेंट, एग्रीकल्चर मिनिस्टर उन सबको बताया कि जल्दी से जल्दी सॉल्यूशन करिए, नहीं तो ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। इसके बाद रेड सी के बारे में बताया गया है कि रेड सी क्राइसिस जो है वो कंपनीज को हर्ट कर सकता है और इसकी वजह से इन्फ्लेशन बढ़ सकता है। ये टॉपिक है ना, हमने कई बार पढ़ा है। रेड सी क्राइसिस क्या है सिंपली देखो, यमन के अंदर हाउती रेबल है जो एक तरीके से सरकार को चैलेंज करते हैं या इनका बड़े हिस्से पर एक रूल भी कह सकते हैं। ईरान इनको बैक करता है। ये क्या बोल रहे हैं कि भाई हम आ, हम तो ना फिलिस्तीन को सपोर्ट करते हैं, हमास को सपोर्ट करते हैं, क्योंकि हमास, हाउती, हिजबुल्ला ये सारे के सारे ना भाई है जिनको बैक करता है इनका परमपिता परमेश्वर ईरान। ठीक, यहाँ पर जो कमर्शियल वेजल जाते थे अब ये उनको अटैक कर रहे हैं। ठीक, उसको काउंटर अटैक कर रही यूनाइटेड स्टेट और यूके की फोर्सेज। इंडिया ने भी अपने नेवल शिप डिप्लॉय करके भाई हमारी कमर्शियल शिप को कुछ हुआ तो हम आपको छोड़ेंगे नहीं। और ये बात डायरेक्टली भारत के फॉरेन अफेयर मिनिस्टर जो है वो ईरान के अंदर जब विजिट थी तब कह के भी आए कि भाई हम लोग इससे बहुत सीरियसली इसको कंसिडर करते हैं और इस तरह की चीज़ें एक्सेप्टेबल नहीं होगी। अब इसका एक कॉस्ट एनालिसिस किया गया है। फॉर एग्जांपल देखो, भारत के लिए इम्पोर्टेंट ट्रेडिंग रूट है, राइट, इसकी वजह से डेफिनेटली हमें नुकसान होगा। इससे देश की जो फर्टिलाइज़र सब्सिडी बिल है वो बढ़ने वाला है और इन्फ्लेशन प्रेशर भी सरकार पर आएगा। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें रेड सी के, अगर हम बात करें क्राइसिस इंक्रीज होता है तो इससे इम्पैक्ट पड़ेगा। पहला तो ये बताया गया कि रेड सी क्राइसिस की वजह से सप्लाई चेन इशू जो है वो डिस्टर्ब हो सकता है और इन्फ्लेशन बढ़ेगी। इसके अलावा देश की आधी से ज़्यादा आबादी जो है वो कहीं ना कहीं आधा एक्सपोर्ट जो है वो इसी रूट के थ्रू होता है। और अगर रेड सी पे अटैक बढ़ते हैं तो हमें एक अल्टरनेट रूट लेना पड़ेगा, केप ऑफ गुड होप, जो साउथ अफ्रीका के ठीक नीचे से जाएगा, जिसका सीधा मतलब ये होगा कि भाई एक तो इंश्योरेंस कॉस्ट बढ़ जाएगी, दूसरा ट्रैवलिंग टाइम 14 डेज़ के आसपास बढ़ जाएगा, जो कहीं ना कहीं डिले चीज़ों को करेगा और जिस इसकी वजह से हमारा जो ट्रेड है वो कहीं ना कहीं कंपटीशन से भी बाहर हो सकता है कि भाई एक चीज़ इतनी महंगी घूम फिर के जाएगी तो उसकी कॉस्ट बढ़ जाएगी और जब कॉस्ट बढ़ेगी तो कंपटीशन में हमारे सामने कई सारी दिक्कतें आएंगी। इसके बाद यहाँ पर एक और न्यूज़ कवर करी गई है जो नेक्स्ट पेज पे है कि 2023-24 में चाइना की जीडीपी में जो जीडीपी ग्रोथ रेट रही है उसमें क्लीन एनर्जी का एक इम्पोर्टेंट रोल रहा है। 2023 की जो चाइना की इकोनॉमिक ग्रोथ रही है उसमें जो इकोनॉमिक एक्सपेंशन हुआ है उसमें जो ग्रीन एनर्जी कह सकते हैं या जीडीपी में क्लीन एनर्जी का बहुत इंपॉर्टेंट इनका सोर्स रहा है। जिसमें क्लीन एनर्जी में क्या चीज़ें आएंगी, जैसे renewable energy sources, nuclear power है, इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड है, एनर्जी स्टोरेज है, इलेक्ट्रिकल व्हीकल है, रेलवेज है। ये 9% के आसपास जीडीपी करा 2023 में और ये 2022 से ज़्यादा एक तरीके से इन्होंने इम्प्रूवमेंट किया है। इनका सोलर सेक्टर काफ़ी ज़्यादा ग्रो कर रहा है, 2.5 ट्रिलियन युआन या 350 बिलियन डॉलर के आसपास इन्होंने ग्रो किया है। रैपिड एक्सपेंशन हुआ क्लीन एनर्जी के अंदर, तो इससे इंडिकेट करता है कि चाइना डेफिनेटली ग्रीन, क्लीन और रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज में लीड कर सकता है, आ, क्योंकि जो क्लीन एनर्जी के लिए इक्विपमेंट चाहिए, खासकर सोलर इक्विपमेंट जो है वो चाइना के पास है और चाइना के पास रेयर अर्थ मेटल्स का भी बड़ा सारा सोर्स है, जिसका इम्पैक्ट ये होता है कि वो क्लीन एनर्जी के लिए जो व्हीकल्स बनाए जाते हैं उसमें बड़ा रोल प्ले कर सकता है। इसके बाद अब बात करेंगे कुछ और इम्पोर्टेंट चीज़ों के बारे में। देखो हिस्ट्री के क्वेश्चन यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि हमें तेज़ी से कवर भी करने हैं सारे के सारे, तो हम लोग क्या करेंगे, मैक्सिमम जितने क्वेश्चन हम कर सकते हैं ना एक दिन में, 5 6 7 जितने भी अगर ईजी होंगे, देखो अगर चैलेंजिंग होंगे तो कम करेंगे, अदरवाइज जहां हमें स्पीड पकड़नी होगी हम उसको डेफिनेटली इंक्रीज करेंगे। आ, आज के टाइम पे अगर आप देखें क्वेश्चन नंबर 44 को, एक रिचुअल प्रैक्टिस करी गई है संगम पोइम्स के अंदर, वो है वता क्रियुअल क्रिचुअल करके, वताकी रिचुअल ही आप इसको बोल सकते हैं, ठीक है। ये क्या है एग्जैक्टली, अगर आप हिंदी में भी देखेंगे, एक पोज ले लेना यहाँ पर, क्योंकि क्वेश्चन पूरे पेज के ही करने हैं, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर बताया गया कि ये क्या है संगम पोइम में। हिस्ट्री में एंशिएंट हिस्ट्री के सवाल का रेशियो बढ़ा है और ख़ासकर जो साउथ इंडियन हिस्ट्री को लेकर सवाल पूछे गए वो इंटरेस्टिंग है। ये क्या होता है, वताक रिचुअल करके कि क्या महिला बॉडीगार्ड्स को एम्प्लॉय किया जाता था, क्या जो पर्सन असेंबल है रॉयल कोर्ट में वो रिलीजियस और फिलोसफिकल मैटर्स को डिस्कस करते थे, क्या यंग गर्ल्स को रखा जाता था कि वो एग्रीकल्चर फील्ड्स में काम करेंगे या बर्ड्स और एनिमल को जो है ड्राइव अवे करेंगे, इस तरह की ये तीनों चीज़ें ना ऐसा लगता है सॉलिड नहीं है। जो लास्ट है the king defeated in the battle committing ritual suicide by starving himself to death, ये एक तरीके से एक ट्रेडिशन थी जिसमें जो व्यक्ति, जो राजा हार जाता था ना, वो अपने आप को स्टार्व करके अपनी एक तरीके से सेल्फ सुसाइड जिसको बोल सकते हैं, इसको करता था। सेकंड आता है क्वेश्चन नंबर 45, यहाँ पर चार किंग डायनेस्टीज़ के बारे में बात की गई, होयसल है, गढ़वाल है, काकतीय है, यादव है, ठीक है। होयसाल जो बेलूर वाला एरिया है, हेलीविडी वाला जो एरिया है, इसमें देखने को मिलता है। ये भी यहाँ पर ये पूछा गया कि यह एटी सेंचुरी से पहले के हैं कि नहीं है, है ना, एट सेंचुरी, सॉरी एटी नहीं, एट सेंचुरी से पहले के है या नहीं है। तो ये सारे के सारे हैं ना, गढ़वाल, काकतीय, यादव, ये आपको टेंथ से लेकर फोर्टीन सेंचुरी के बीच में देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर आंसर होगा डी, ठीक। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 47 है, यहाँ पर मेंशन किया गया, एक स्टेटमेंट दी गई है कि souls are not only the property of animal and plant life but also of rocks, running water and many other natural objects not looked on, on as living by other religious sect. ये स्टेटमेंट किस रिलीजन से बिलोंग कर सकती है? जैसे अगर हम बात करें, यहाँ पर हिंदी में पढ़ लेते हैं, आत्मा केवल जंतु और पादप जीवन की संपदा नहीं है, बल्कि शिलाओं, प्रवाहित जलधारा और अन्य अनेक प्राकृतिक वस्तुओं की भी है जिन्हें अन्य धार्मिक संप्रदाय जीवित नहीं मानते। तो ये स्टेटमेंट किसकी हो सकती है? ये स्टेटमेंट है जैन धर्म की, जैन परंपरा की, क्योंकि जैन रिलीजन ही एक तरीके से आ, आत्मा या साउल का जो कंसेप्ट है वो हर एक चीज़ में कंसिडर करता है। इसके बाद आ, जो एक और टॉपिक है कि इनमें से विजयनगर एम्पायर में किसने तुंगभद्रा रिवर के आसपास एक कैनल कम एक्वेडक्ट एक तरीके से उन्होंने बनाया और ये कैपिटल के आसपास था, तो इसका आंसर है देवराय फर्स्ट। अगर आप विजयनगर एम्पायर के बारे में पढ़ते हैं तो चार इंपॉर्टेंट वहाँ पर डायनेस्टीज रही है, उनमें से एक देवराय जो है उन्होंने ये बिल्ड किया था। तो ये चार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के आंसर आपको बताए हैं। अब आपके लिए दो तीन ईजी क्वेश्चन है जो आपको बताना है। पहला बहुत ईजी है कि भाई गुजरात को ना पुर्तगीज़, गुजरात के किस राजा ने पुर्तगीज़ को दीव सरेंडर कर दिया था? क्या वह अहमद शाह थे, मोहम्मद बेगड़ा थे, बहादुर शाह थे या मोहम्मद शाह थे? इनमें से चारों में से आपको बताना है। आ, इसके अलावा क्वेश्चन नंबर 50 है कि कौन से एक्ट के थ्रू गवर्नर ऑफ बंगाल को गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया किया गया? क्या रेगुलेटिंग एक्ट 1773 था, पिट्स इंडिया एक्ट 1781 था, इसके बाद 1793 आया, इसके बाद एक और एक्ट आया था 1830, फिर आता है 1833। तो इन चारों में से कौन सा आंसर है इसका, ये भी आपको बताना है। और आप लोग है ना कोशिश करना कि आप जनरली ऐसा आंसर नहीं करना है कि 50 का ए है, आप इसको ना एग्जैक्ट ये स्टेटमेंट मेंशन करना कि इनमें से क्या है सही, जैसे इनमें से क्या सही है। और लास्ट क्वेश्चन है, लिटरेरी वर्क दिया गया और उसके ऑथर पूछा गया है, आ, देवी चंद्रगुप्त, हमीर महाकाव्य, मिलिंद पना और नीति वाक्य अमृत करके जो टाइटल दिया गया है, ये आपको पढ़ना है और ये बताना है कि कौन कौन से इनके ऑथर है। इनमें से आप कोई भी मैच करें ना करें, आप इनको इनके ऑथर्स आपको बताने हैं कि कौन से हैं, ठीक है। तो आपको उनके एग्जैक्ट सही सही बताना है। तो ये तीन सव, तीन सवाल आप लोगों के लिए। टोटल सात प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एक सिंगल वीडियो में एंड होते हैं। फिलहाल द हिंदू न्यूज़ एनालिसिस में इतना ही। थैंक यू ऑल, जय हिंद।